अस्सलाम वालेकुम जी। आज की बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है क्योंकि आज हम सीखने वाले हैं कि data wrangling क्या होता है, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है किसी भी data science के फील्ड में। फॉर एग्जांपल, आप Python से प्रोग्रामिंग कर रहे हैं data science के लिए, data wrangling is one of the important processes before you start even analyzing the data. जैसा कि डॉक्टर मोहसिन रामे साहब ने भी हमारी जो वर्कशॉप हुई है उनके साथ मीटिंग में उन्होंने बोला कि data wrangling सीख लें अगर आप कोई स्किल सीखना चाहते हैं data science में सबसे पहले। तो होती क्या है ये और इसको कैसे देखते हैं, हम देखने से पहले जो आज लोग हमारे साथ नए जुड़े हैं उनको मैं बता दूं कि हम 40 दिन के अंदर data science with python, also known as python ka chilla with baba aammar, with baba aammar हम कर रहे हैं। अगर आप ये वीडियो को देखने से पहले वो पूरी playlist देख लें तो आपके लिए बेहतर होगा, जिसका लिंक ऊपर यहाँ पे आपके सामने कार्ड के अंदर आ रहा है। उस पर क्लिक करके इसे वीडियो को पॉज करें और उसे देख के दोबारा हाजिर हो। हाजिर ना हो आप आएँ, हाजिर मैं हूँ आपकी खिदमत में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Data wrangling जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि data pre processing, data cleaning, data tidy up, बहुत सारे प्रोसेसेस आते हैं जो data wrangling में आते हैं। Data wrangling एक बहुत मशहूर वर्ड हो चुका है आजकल data science में, और इसको देखने से पहले हम कुछ स्टेप्स को देखते हैं। हम पांडास की लाइब्रेरीज को यूज़ करते हैं ख़ासतौर पे data pre-processing के लिए, ताकि हम अच्छे से अच्छा डेटा बना सकें यार। Let's see. अब यहाँ पे ये स्लाइड मैंने आपको पहले भी बताई कि ये एक data manipulation या data wrangling की पूरी एक फ्लो डायग्राम है। Starting from raw data, then you collect data, clean data, filter data, delete missing values या missing values, tidy up data, join data, split up data, duplicate removal, and a lot of other steps you do before processing the data analysis thing. So this is a tidy up data, like जो हमारा फाइनल डेटा जिसको हम कलेक्ट करने के बाद या क्लीन करने के बाद आगे data analysis में लेके जाते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें हैं ये वाली जो हमने देखनी है। अब इसको मैं बता तो चुका हूँ कि ये सारी चीज़ें हैं, करवा भी चुका हूँ। अब हम एक केस स्टडी देखेंगे कि हमने data wrangling करनी कैसे है। इस वीडियो में हम data wrangling की केस स्टडी देखने वाले हैं। So without any ado let's start. इसमें हम या क्या करते हैं जनाब, हैंडलिंग मिसिंग वैल्यूज़ करते हैं, फिर data formatting करते हैं, data normalization करते हैं, डिफरेंट प्रोसीजर्स हैं, स्केलिंग भी है, सेंट्रलाइजिंग भी है, फिर data Binning करते हैं, ग्रुप को बिन्स में डाल देते हैं, मतलब डिफरेंट ग्रुप्स बना देते हैं। मैं अभी आपको बताता हूँ कि क्या क्या होता है। And then making dummies of categorical data, मतलब कैटेगोरिकल डेटा को हम न्यूमेरिकल डेटा के अंदर कन्वर्ट करते हैं, या डमीज, या हम इसको ऐसा कर सकते हैं कि Binning में न्यूमेरिकल डेटा को कैटेगरी में करते हैं और डमीज में कैटेगोरिकल, कैटेगोरिकल से न्यूमेरिकल डेटा में कन्वर्ट करते हैं।
और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि पांडास और एम एक्स एक्सेल तकरीबन, एम एस एक्सेल तकरीबन सेम है। डेटा फ्रेम यहाँ पे जो वर्कशीट होती है एक्सेल की उसे बोलते हैं, कॉलम्स को सीरीज बोलते हैं, इंडेक्स रो हेडिंग्स होती हैं और रो रोज ही होती हैं, लेकिन एन ए एन, अब आपकी असाइनमेंट है कि एन ए एन किस चीज़ का एब्रीवेशन है। वीडियो को पॉज करें, सर्च करें और कमेंट सेक्शन में लिखें और मुझे भी एक ऑडियो मैसेज भेजें कि एन ए एन का मतलब है ये चीज़, ठीक है, जो आप करने वाले हैं। अब उसके बाद ये सब करने के बाद हम चलते हैं प्रॉपर हैंड्स ऑन ट्रेनिंग के ऊपर। चलें, रेडी हैं आप? चलें जी। तो जनाब अली, ये है data wrangling. आप बहुत विजुअल स्टूडियो कोड के साथ आप लोगों की काफ़ी जो है बन चुकी है इस वक्त तक, तो आपको पता है कि हम विजुअल स्टूडियो कोड में क्या-क्या करते हैं। Let's start. Data wrangling मैंने मार्कडाउन की फाइल ओपन की है, ये देखें यहाँ पे I P Y N B Jupyter notebook को मैंने वी एस कोड में, वी एस स्टूडियो कोड में किया है, V S code, visual studio code इसके अंदर किया है। And then here you can see, सबसे पहले आपने इंस्टॉल करनी लाइब्रेरीज, ये तीन लाइब्रेरीज इंस्टॉल करनी अगर आपके पास नहीं है, अगर हैं तो जस्ट इंपोर्ट दीज लाइब्रेरीज। अब अगर मैं वन बाय वन करके लाइन ऑफ कोड लिखूंगा ना तो आपके लिए मसला होगा। If you need to practice with it and you should just pause the video and write the cell of that code. मैं सिर्फ आपको रेडीमेड कोड के ऊपर काम करना बता रहा हूँ। ये तीनों लाइब्रेरीज हमने सबसे पहले इंपोर्ट करनी। मैं इसको शिफ्ट और एंटर दबा के इंपोर्ट कर लेता हूँ। रन हो गया, ये देखें। एंड देन मैं कश्ती का डेटा सेट जो है उसे डाउनलोड करता हूँ टाइटैनिक का S N S dot load data set से, और इसको मैं के एस वन और के एस टू कर लेता हूँ। के एस वन और के एस टू क्यों किया है? क्योंकि मैं तीनों में डिफरेंस आगे देखना चाहता हूँ। आपको समझ लग जाएगी कि क्यों किया जब आप वीडियो को देखेंगे। ये मैंने इसको कर लिया। अभी मैं देखता हूँ कि कश्ती का डेटा सेट हमारे पास है और के एस वन और के एस टू भी है हमारे पास, ठीक है। आप सिर्फ कश्ती के डेटा सेट को ऐसे ही रखें, अगर आप इसको कमेंट आउट भी कर दें तो इट डजेंट मैटर, हम दोबारा आके इसे कमेंट इन कर लेंगे। इसको मैं हेड करता हूँ। सभी को पता है जो मेरे साथ जब से जुड़े हुए हैं कि ये कश्ती का डेटा सेट है जिसमें क्लासेस हैं, सर्वाइव नंबर है और बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। अब सबसे पहली चीज़ आती है कि simple operation along, along the series, जो मैंने आपको बताया जिसे हम एक्सेल की शीट में कॉलम कहते हैं। अब बड़े-बड़े सिंपल ऑपरेशंस कर सकते हैं। लाइक मैं चाहता हूँ कि एज में सारे के सारे कॉलम में कोई चेंज आए, तो मैं क्या करूँगा, ये वाला कमेंट लिखूंगा कश्ती, और ये ब्रैकेट खोली, साथ में एज वाली सीरीज मैंने सेलेक्ट की, प्लस ट्वेल्व किया, मतलब मैं यहाँ पे प्लस वन करूँगा ना तो ये बाईस की जगह तेईस हो जाएगा, and so on and so forth. ये मैंने एक ही लाइन में साथ ही हेड दे दिया इनको ब्रैकेट डालने के बाद, ठीक है। इतनी तो आपको समझ आ गई होगी ना अगर अभी तक प्रैक्टिस करते हैं। इसको मैं शिफ्ट एंटर करता हूँ तो आप देखें कि ये उसके अंदर ऐड हो गया वन वन वन। तो इस तरीके से आप कोई भी ऑपरेशन अलोंग द कॉलम कर सकते हैं। अगर आपने इसको प्लस सिक्स करना है, then here is the thing, you can also do that, ठीक है। आप इसको मल्टीप्लाई सिक्स भी कर सकते हैं। तो आप कोई भी मैथमेटिकल ऑपरेशन जो है वो अलॉन्ग द कॉलम कर सकते हैं अगर आपका डेटा न्यूमेरिक है, ठीक है। अगर आपका डेटा कैटेगोरिकल है then you can also use some operators for string concatenation या स्ट्रिंग फंक्शन को यूज़ करते हो आप कर सकते हैं। You can give it a try अगर ज़रूरी है, otherwise no need to do that. Then data wrangling के कुछ स्टेप्स हैं, ठीक है। सबसे पहले डीलिंग विद मिसिंग वैल्यूज हम किस तरह करते हैं। For example in a data set missing values are either N A not applicable और एन ए एन, अगर आपने पीछे देखा है ठीक है, वरना मैं बता देता हूँ, इसका मतलब होता है not a number, not a number और ज़ीरो और अ ब्लैंक सेल। ये सारी चीज़ें एक किस्म की होती हैं। तो क्या होता है जब भी कोई मिसिंग वैल्यू आती है ना तो उसको सबसे पहले ट्रीट किया जाता है, क्योंकि मिसिंग वैल्यूज़ बहुत काम ख़राब करती हैं। सिंपल सी मिसाल है, आपकी ग्यारह बंदों की क्रिकेट की टीम है, अभी एक बंदा नहीं आएगा तो दस तो दस तो नहीं ना खेलने चले जाएंगे, ग्यारहवें का वेट करेंगे ना, या ग्यारहवें को रिप्लेस करेंगे या ग्यारहवें को किसी तरीके से हैंडल करेंगे, ऐसा ही है ना। अगर चौदह बंदों की टीम है तो they will find a replacement from other three. तो इस तरीके से आप क्या उसे करते हैं, मिसिंग वैल्यूज़ को ट्रीट करते हैं। इसकी एक और एग्जांपल ले लें। इसकी एग्जांपल ऐसे है कि फुटबॉल की टीम में आपको पता है जब येलो कार्ड दिखाया जाता है फुटबॉल की गेम के अंदर, इसका मतलब है कि या तो उसे वो बाहर भेज देते हैं उस प्लेयर को रेड कार्ड दिखाने के बाद या येलो कार्ड दिखाने के बाद, या उसे एक वार्निंग मिल जाती है। तो मिसिंग वैल्यूज़ क्या है कि आपकी टीम में से एक बंदा कम हो जाएगा तो आपके डेटा की वर्थ जो है अक्सर ज़्यादा भी हो जाती है, अक्सर कम भी हो जाती है, but depends on the data. उस चीज़ को हम मिसिंग वैल्यूज़ को डील करना बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल जब कभी डाटा ना हो किसी एक रो में किसी भी एक पैरामीटर का या खाली सेल हो, उसे हम मिसिंग वैल्यू बोलते हैं, ठीक है। ज़ीरो हो या खाली सेल हो। ज़ीरो से मुराद ये नहीं है कि वो डाटा वहाँ पे ज़ीरो था, अभी ज़ीरो वन ज़ीरो वन वो कैटेगोरिकल है, न्यूमेरिकल ज़ीरो की बात कर रहे हैं। अभी किसी की एज ज़ीरो तो नहीं ना हो सकती यार, कम से कम कुछ तो होती है ना, नॉट अ ज़ीरो नंबर। तो that's why I am taking those things into account. फिर फॉर एग्जांपल सबसे पहले क्या करना है आपने, कोशिश करें कि डाटा दोबारा कलेक्ट कर लें, ठीक है। कोशिश करें उस क्रिकेट के प्लेयर को कॉल करने की, यार कहाँ पे रह गया, आजा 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 आजा, उसको बुलाने की। अगर वो नहीं आता तो कोशिश करें कि मिसिंग वैल्यू वाला नंबर ही निकाल दें, मतलब उसका नाम ही निकाल दें, किसी और को अंदर एंटर कर दें उसकी जगह पे, ठीक है। और या क्या करें आप, रिप्लेस द मिसिंग वैल्यूज, जो मैंने कहा कि रिप्लेस कर दें। अब क्रिकेट की टीम में पॉसिबल ही नहीं है कि हम आप नाम को निकालें, तो इसी तरह काफ़ी डेटा सेट्स में पॉसिबल ही नहीं होता कि आप रो या कॉलम को रिमूव करें। You have to find a way to deal with those missing values, ठीक है। और क्या करना है आपने, रिप्लेस द मिसिंग वैल्यूज। लेकिन करनी कैसे है भाई रिप्लेस? सबसे पहली चीज़ average value of entire variable और सिमिलर डाटा पॉइंट, मतलब एवरेज ले लें सारे वेरिएबल की। लाइक ये एज है, ये पूरे एज के कॉलम का मीन लेके ना आप उसको मिसिंग वैल्यू में डाल दें, ठीक है। मतलब यहाँ पे किसी की नहीं लिखी हुई तो पूरे एज के वेरिएबल का मीन ले लें, तो उसका इम्पैक्ट कम हो जाएगा, वेट कम हो जाएगा उसका। दूसरा क्या है, और क-, उसको फ्रीक्वेंसी या मॉड से रिप्लेस कर दें, ये बहुत कम यूज़ होता है लेकिन आप इस तरह भी कर सकते हैं, ठीक है। फिर तीसरा क्या है, replace based on other functions data sampler known that, मतलब जिस बंदे ने डाटा कलेक्ट किया ना उसकी बेस पे, फॉर एग्जांपल जब भी वो क्रिकेट का प्लेयर रिप्लेस करना होगा ना, वो बंदा कहेगा कि उस पाए का ही कोई बंदा चाहिए, ठीक है, जो उसकी तरह खेल सके। अफरीदी को अफरीदी जैसा बंदा ही कर सकता है रिप्लेस, कोई और नहीं कर सकता। मोहम्मद हफीज़ को उसके जैसा बंदा ही रिप्लेस करेगा, कोई और नहीं कर सकता। तो सिलेक्शन कमेटी के मेंबर्स को पता होता है कि उसमें क्या क्वालिटीज़ हैं, या कोच को पता होता है, वही सिलेक्ट करता है। सिमिलर टू दैट, जिस बंदे ने डाटा कलेक्ट किया है अब उसको बोलेंगे यार तुम्हें बेहतर पता है कि कौन सा नंबर यहाँ पे है, ठीक है। फिर तीसरी चीज़, machine learning का एल्गोरिथम भी यूज़ किया जा सकता है, जो आपको मैंने बड़े अच्छे तरीके से रोफ की क्लास में बताया है कैसे कि लीनियर रिग्रेशन के बाद आप अननोन वैल्यूज़ को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो machine learning can also be use to find the missing. यहाँ पे मैंने क्या छोड़ा है, मुझे ऑडियो भेज दें, अभी ऐसे काम आएंगे, लीव इट लाइक दैट। कभी-कभी हम खाली भी छोड़ देते हैं क्योंकि अक्सर मिसिंग वैल्यूज़ को भी हम एनालिसिस में लेते हैं, लेकिन डिपेंड्स ऑन योर हाइपोथेसिस या question. Then why it's better, because no data is lost और लेस एक्यूरेट। क्यों करते हैं हम मिसिंग वैल्यूज़ को डील? क्योंकि इट्स बेटर, ये अच्छी चीज़ है, because no data is lost. इसलिए करते हैं कि इसकी वजह से हमारे डाटा में एक तो ख़राबी नहीं आती, और अगर हम उसे रखते हैं तो इसकी वजह से हमारा डाटा लॉस, लूज नहीं होता। फॉर एग्जांपल, अगर हमारा एक कॉलम है उसमें मिसिंग वैल्यू है, यहाँ पे ये वाली, हम डेक के कॉलम को अगर यूज़ ही नहीं ना कर रहे तो इसको ऐसे ही रहने दें, क्योंकि हमें बाकी कॉलम चाहिए जो सारे के सारे अच्छे तरीके से फिल हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, बेस्ड ऑन आवर हाइपोथेसिस हम उसको नहीं निकालते, ठीक है। अब where exactly missing values are, उसके लिए आपने क्या करना है, डेटा सेट का ये वाला फंक्शन है डॉट इज नल लगाना है। इज नल लगाने के बाद यहाँ पे कश्ती डॉट इज नल, इसके आगे ये और ये लगा देना है। Then you have to put sum, क्यों? क्योंकि ये आपको काउंट करके बता देगा कि मिसिंग वैल्यूज किस वेरिएबल में कितनी है। नाउ यू कैन सी कि एज के अंदर 177 मिसिंग वैल्यूज हैं और डेक के अंदर 688 है। अब देखें बाकियों के अंदर दो दो हैं, ठीक है। नाउ वी विल सी कि व्हाट टू डू, ठीक है। सबसे पहले क्या करते हैं, हम use drop dot N A method use करते हैं। उससे क्या होता है कि मिसिंग वैल्यूज जो हैं वो बिल्कुल ड्रॉप हो जाती हैं। कैसे प्रिंट किया हमने कश्ती की शेप को, ये मैंने क्यों किया है, इसको मैं कमेंट आउट करता हूँ, देन वी विल सी। फिर क्या है, कश्ती ड्रॉप एन ए, ये वाली कमांड लगानी है किसी भी डाटा फ्रेम पे। फिर उसका सब सेट लिखना है जिस कॉलम को आप ड्रॉप करने वाले हैं, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, एक्सिस लिखेंगे और इनपुट ट्रू करेंगे, इन प्लेस ट्रू करेंगे। अब इस सारे में फंक्शंस के क्या मकसद हैं, ये हमारा डाटा फ्रेम है, ये हमारा आर्गूमेंट है जिससे नल वैल्यूज़ या मिसिंग वैल्यूज़ ड्रॉप हो जानी है। सब सेट करना है हमने सिर्फ डेक के अंदर से, ठीक है। स्ट्रिंग ये सिर्फ ये वेरिएबल जो है उसमें एक्सिस ज़ीरो के बेस पे वो ड्रॉप हो जाए, and then in place true, मतलब ओरिजिनल डाटा सेट के अंदर चेंज मैनिपुलेट हो जाए। अगर इसको आप फॉल्स करेंगे तो चेंज ओरिजिनल डाटा के अंदर नहीं होगी, ठीक है। मैं इसको रन करता हूँ और अगर मैं इसको रन करूँ तो इसका क्या मकसद है, लेट्स सी। अब ये देखें कि यहाँ पे इसकी शेप आ गई हमारे पास, ठीक है, और जब हमने इसको ड्रॉप किया तो क्या हुआ है वो देखते हैं। अब देखें अगर हम दोबारा से नल वैल्यूज़ देखें तो आप देखें कि हमने क्या किया, डेक वाली रिमूव की ना तो ऑटोमेटिकली एज वाली में से भी चीज़ें निकल गई। क्यों? क्योंकि वो उन्हीं रोज़ के अंदर मिसिंग वैल्यूज़ थी या उन्हीं कॉलम्स के अंदर थी जिनमें एज भी मिसिंग थी। तो हम जब सबसे पहले सबसे ज़्यादा वाली तादाद वाली को देखते हैं या किसी एक ऐसे कॉलम को डाटा व्यू करने के बाद देखते हैं तो उनसे सबसे पहले निकालते हैं। तो डेक वाली को रिमूव करने के बाद हमारे पास ये सीन हो गया। अभी भी हमारे पास एज में भी है मिसिंग वैल्यूज़ और एम्बार्क्ड में भी है, ठीक है। Now you can also remove those. फिर क्या करते हैं हम कश्ती को drop N A, remove N A from whole data frame. अब हम सारे डाटा फ्रेम से रिमूव करनी हो तो हम यहाँ पे स्पेसिफाई नहीं करेंगे कि कहाँ से किया है, ठीक है। ये हमने रिमूव करने के लिए लगाया, ठीक है। अब इसमें ये वाला जो आर्गूमेंट है ना, ये करता है कश्ती का ड्रॉप एन ए, ठीक है। इससे क्या होगा, कश्ती के डाटा सेट में सारी जो वैल्यूज हैं वो ड्रॉप हो जाएंगी। इसको मैं कहता हूँ टू ड्रॉप एन एज, ये वाली होगी। फिर देन यहाँ पे आएगा to update the main data frame. कौन सा डाटा फ्रेम, कश्ती को अपडेट करने के लिए इज इक्वल टू लगाया। अब ये देखें अगर ये आप लिखेंगे तो इससे ये ड्रॉप वाला ही चल पड़ा। इस वजह से इज नल का मतलब है कि मैंने दोबारा से फाइंड आउट की ये चलाने के बाद कि कोई है इसमें सम उनका नंबर। तो मैंने क्या किया, एक लाइन ऑफ कोड में उसको रिमूव भी किया, उसको दोबारा से चेक भी किया और उसका नंबर भी फाइंड आउट किया। तो ये देखें हमारे पास अगर मैं यहाँ से इसको इतने को रन करूँ, फॉर एग्जांपल यहाँ से ये रन करूँ तो हम देखते हैं क्या होता है। सॉरी, तो ये क्या हो रहा है जनाब, यहाँ से इसको रिमूव करते हैं, कश्ती ड्रॉप एन ए, ये हो रहा है, हाँ ठीक है, वो हमने पहले से रिमूव कर दी थी तो इस वजह से वहाँ पे कोई नहीं है। अगर हम क्लियर आउटपुट करें सारे के सारे की, then we can actually rerun the cells and we can check again. क्योंकि जब हम डाटा को क्लीन कर रहे होते हैं, ये ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, ये वाले मैंने इंपोर्ट की, मैंने कश्ती के डाटा सेट को लोड किया और उसमें से देन मैं खेलता हूँ, मैंने इज़ नल वैल्यूज़ निकाली 177 और 688 आई, ये आपको बड़ी मैंने पहले समझा दी है। देन व्हाट आई डिड, मैंने सिर्फ डेक वाले को रिमूव करना हो तो मैं ये वाली कमांड रन करूँगा जिससे डेक वाले में रिमूव हो गया। मैंने दोबारा चेक किया कि वाकई रिमूव हुआ तो ये हो गया सीन, ठीक है। देन व्हाट आई डिड, मैंने क्या किया, कश्ती ड्रॉप एन ए ये किया और इसके बाद मैं दोबारा से चेक किया कि कितनी कश्ती के अंदर वैल्यूज़ हैं मिसिंग। तो आप देखें कि सारी की सारी ड्रॉप हो गई कश्ती के डेटा सेट के अंदर से। तो अभी हमारी मिसिंग वैल्यूज़ सारी की सारी निकल गई हैं, ठीक है। तो ये पूरे के पूरे डेटा फ्रेम से भी आप ड्रॉप कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है कि अगर आप ड्रॉप करने के बाद आपके पास स्टिल इनफ डेटा है या नहीं है। अब हम कैसे चेक करेंगे कि हमारे पास इनफ डेटा है, हम शेप का आर्गूमेंट लगाएंगे। 182 कॉलम्स हमारे पास, अ, रोज़ रह गई हैं और 15 कॉलम्स हैं, ठीक है। अब हुआ क्या है, आप अगर यहाँ पे शेप का देखें तो हमारे पास 89 रोज़ थी, 891 थी और यहाँ पे हमारे पास 182 रह गए हैं, ठीक है। तो ये मिसिंग वैल्यूज़ निकालने से पहले इस चीज़ को सोचना है कि आपके पास डेटा कम तो नहीं बच रहा, तो आप इसको ऐसे कर देते हैं। देन के एस वन इज़ नल सम, हम देखते हैं कि के एस वन में कितनी है। मैंने जो ऊपर के एस वन और के एस टू लगाए थे ये वाले, अब इसको हम यूज़ कर लेंगे फर्दर एनालिसिस के लिए। क्यों, क्यों? क्योंकि इसको यूज़ करने का फ़ायदा जनाब अली ये है कि अब हम पिछले डाटा को जो क्लीन कर चुके हैं, ठीक है, ड्रॉप एन ए मेथड के साथ यहाँ तक, उसको हम दोबारा से नहीं छेड़ेंगे। हम के एस वन को देखते हैं कि उसके अंदर कितनी है। तो ये देखें इतनी आ गई उसके अंदर अगेन। फिर रिप्लेस कर रहे हैं अब हम मिसिंग वैल्यूज़ को। पहले डाटा कश्ती को यूज़ किया, अब हम कर रहे हैं के एस वन को। हमने क्या करना है, एज के कॉलम का मीन लगा रहे हैं क्योंकि एज में हमारे पास 177 मिसिंग वैल्यूज़ हैं। मैंने बताया था या तो डिलीट कर दें या रिप्लेस कर दें। अब उस क्रिकेट के प्लेयर को हम रिप्लेस करने वाले हैं, यानी मिसिंग वैल्यू को। तो सबसे पहले जब हम मीन निकालते हैं तो इसका मीन आता है 2.9 समथिंग, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, के एस वन, ठीक है, यही डेटा फ्रेम और उसकी एज के अंदर हम मैनिपुलेशन करने वाले हैं। किस चीज़ में हम कहेंगे के एस वन की एज में रिप्लेस करें एन ए एन वैल्यू को मीन के साथ। अब एन ए एन को N P dot N A N क्यों कहेंगे, क्योंकि ये नमपाई की एरे के तौर पे हम यूज़ करेंगे इसे, और जब हम ये वाला कॉलम लगाएंगे ना तो हमारे पास मिसिंग वैल्यूज़ रिप्लेस हो चुकी हैं। अगर मैं इसको दोबारा से चेक करूं कि वाकई 177 जो यहाँ पे आ रही थी, क्या ये अभी भी 177 है? लेट्स चेक अगेन। ये हमने कॉलम लगाया, बूम, एज सारी रिप्लेस हो गई है उसके मीन के साथ, जहाँ पे नॉट ए नंबर यानी खाली वैल्यूज़ थी, वो मिसिंग वैल्यू सारी हमने रिप्लेस कर दी।
ये तो होगी जनाब चीज़। अब आपका काम है कि आप डेक वाली वैल्यू को मीन के साथ रिप्लेस करें, ठीक है, एंड असाइनमेंट मुझे सेंड करें और एम्बार्क टाउन वाली वैल्यू को रिमूव करें एंड असाइनमेंट मुझे सेंड करें। देन डाटा को एक कॉमन स्टैंडर्ड फॉर्मेट पे लेके आना पड़ता है सभी को। कैसे? For example, ensures that data is consistent and understandable, easy to gather है, ईजी टू वर्क विद है। मतलब ये कि अगर आपने फैसलाबाद से डाटा कलेक्ट किया ना, तो किसी कॉलम में फैसलाबाद और किसी कॉलम में एफ एस डी ऐसे नहीं लिखना। या तो सारे कॉलम्स में जहाँ जहाँ फैसलाबाद एफ एस डी लिखें, या तो फैसलाबाद का फैसलाबाद रहने दें, मिक्सचर ना लिखें ताकि डाटा को अंडरस्टैंड करने में समझ आए, ठीक है। इसको डुप्लीकेट रिमूवल भी बोलते हैं या data formatting या data, data स्टैंडर्डाइजेशन भी बोलते हैं, ठीक है। लाहौर वाले कॉलम में लाहौर रखें, इस्लामाबाद वाले में इस्लामाबाद, कराची वाले कॉलम में कराची, पेशावर वाले में पेशावर। अब आपका काम बनता है क्या भला, my name is this and I am from Peshawar, Lahore, Karachi, जिस सिटी से भी आप पाकिस्तान से हैं आप नीचे लिखें, ठीक है। And I am currently based in this city से भी हैं आप, वो भी नीचे लिखें ताकि हमें पता चल जाए कि कहाँ कहाँ से लोग देख रहे हैं। फिर जैसे चिल्ले में लोग अपनी अपनी मर्ज़ी करते हैं हमेशा, वो क्या करते हैं, कभी पेशावर लिख देते हैं, कभी कराची लिख देते हैं, या कभी वो एज के आगे सेंटीमीटर लिख देते हैं, कहा भी नहीं गया होता है। तो अब समझ आई वो जो मैं कहता था ना कि डाटा को क्लीन करें, सेंटीमीटर को रिमूव करें, इंचेस को रिमूव करें, actually that's a part of data standardization. Data cleaning के अंदर डाटा स्टैंडर्डाइजेशन या data formatting, वो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। या फिर आपको ऐसे होता है कि किसी ने वेट ग्राम में लिखा होता है, किसी ने किलोग्राम में, किसी ने पाउंड्स में, तो you have to do some mathematical operations, जैसे मैंने आपको पहले बताया, और आपको सभी चीज़ों को किस में लिखना है, एक यूनिट के अंदर। जब आप एक यूनिट के अंदर लिखेंगे then it's good to work with that variable, otherwise नहीं। अभी फॉर एग्जांपल एज का हमारे पास यहाँ पे कॉलम है, अगर किसी बंदे ने एज में किसी ने दिन लिखे हुए हैं, किसी ने साल, किसी ने महीने, किसी ने वीक्स लिखे होंगे ना, तो मज़ा नहीं आएगा उस डेट का ना। That's why units are really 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 important. मैंने कितनी दफ़ा रियली कहा है, प्लीज़ मुझे ज़रूर बताएं नीचे कमेंट सेक्शन में। सॉरी यार, मुझे ये सब कुछ करना पड़ता है, लेकिन अगर आप साथ चलना चाहते हैं you have to follow the rules. मैंने नहीं बनाए, ये आप लोगों ने बनाए हैं। किसने बनाए मैं आपको बताऊंगा फिर। फिर क्या है, ऑन, अब स्टैंडर्ड यूनिट मैंने यहाँ पे लिखना था, स्पेलिंग गलत हो गई। On standard unit in each column, one standard unit in each column, ये वन था इन ईच कॉलम, ठीक है। For example feets are not equal to centimetre, जो बहुत सारे लोगों ने हाइट के कॉलम में किया था, याद आया, that's the point. And then कैसे हम पता लगा सकते हैं कि डाटा की टाइप्स कौन सी हैं। फॉर एग्जांपल अगर एज का कॉलम है ना, तो you have to actually put that into a numeric variable या इंटीजर। तो उसको चेक करने के लिए कि कौन सा कॉलम क्या है, आप ये वाला फंक्शन लगाते हैं डेटा टाइप्स का। टाइप नहीं लिखना, टाइप्स लिखना है, ठीक है। कश्ती डॉट डेटा टाइप्स, तो कश्ती का सारा डेटा टाइप यहाँ पे आ जाता है। या के एस वन का भी आप लिखेंगे ना, के एस वन का डेटा टाइप्स, तो वो सारा आ जाएगा। इंट, इंट 64 या इंट सेम चीज़ होती है, ऑब्जेक्ट है सेक्स का, ठीक है, ये सारी चीज़ें आ गई। ऑब्जेक्ट को कैटेगोरिकल वेरिएबल भी कह देते हैं, बुलियन ऑपरेटर भी है, ट्रू और फॉल्स, ठीक है। तो इस तरीके से आप डेटा टाइप्स देख सकते हैं। अगर एक को दूसरे में कन्वर्ट करना है तो वो भी आप कर सकते हैं। वो कैसे करना है आपको पता है कि ये सर्वाइव्ड का कॉलम है, कश्ती के सर्वाइव्ड का, इसको मैं कन्वर्ट करना चाह रहा हूँ इंटीजर में। अभी किस चीज़ में है देखें, सर्वाइव्ड इंटीजर 64 में है ना, इसको अगर मैं कन्वर्ट करना, करना चाहूँ फॉर एग्जांपल, अ, फ्लोट 64 में, you can use this command. और उसके बाद आप कश्ती का डेटा टाइप भी देख सकते हैं। तो आप ये देखें फ्लोट में कन्वर्ट हो गया। अगर आप चाहते हैं कि मैं इसको इंट 64 में करूँ कन्वर्ट, तो मैं ये लगाऊंगा, तो आप देखें इंट 64 में हो गया। और ये शो क्यों हो रहा है, क्योंकि मैंने ये कमांड दोबारा से लगाई है। तो सिंपली आप बहुत सारे काम इससे कर सकते हैं, एक डेटा सेट को न्यूमेरिक, इंट या किसी और चीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। अभी जिस बंदे का डेटा सेट काम नहीं ना करता प्लॉटिंग के दौरान, they can actually do this type casting जो मैंने स्टार्ट स्टार्ट में बताई थी। अब आया याद, but this type casting is different than the one that I told you, क्योंकि यहाँ पे एज टाइप करना है, ठीक है। फिर क्या चीज़ है, एज को हम डेज के अंदर कन्वर्ट करते हैं। ये एक सिंपल सी टाइप कास्टिंग मैं आपको बता रहा हूँ। इससे क्या होगा, हम चाहते हैं कि हमें सारे के सारे जो साल है ना हमें ए-, दिनों में चाहिए, क्योंकि किसी बंदे की रिक्वायरमेंट है कि आप मुझे डे वाइज डेटा दें, ठीक है, किस दिनों कितने दिनों का कोई बंदा है, ठीक है। तो आप क्या करेंगे, सिंपली वो कॉलम लेंगे उस डेटा सेट का, उसको मल्टीप्लाई कर देंगे जो मैंने सबसे पहले ऑपरेशन बताया। इसको हम करके देखते हैं एज को 365 के साथ, तो आप ये देखें यहाँ पे दिन आ गए 13,870 दिन, 9,490 दिन, तो इस तरह आ जाएंगे, ठीक है। अब आपने क्या करना है, you have to remove these zeros. कैसे करना है, दैट्स योर असाइनमेंट, पहली, दूसरी, तीसरी जितनी भी है, ठीक है। और इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। देन ऑलवेज रीनेम आफ्टरवर्ड्स, जब आपने इसको दिनों में कर दिया ना तो एज थी ना, अब के एस वन डॉट रीनेम इसका फंक्शन यूज़ करना है। कॉलम्स में हमने एज को एज इन डेज में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और इन प्लेस ट्रू का मतलब यह है कि डेटा फ्रेम में चेंज आ जाए। लेट्स ट्राई दिस, और आप देखें कि एज, एज इन डेज में कन्वर्ट होगी। यहाँ पे एज था, यहाँ पे एज इन डेज होगी। मैं कश्ती के डेटा सेट को इसी वजह से यूज़ करता हूँ because most of you are really familiar with this data set. Then data normalization करना, अब तो ये चीज़ होगी। अब डेटा नॉर्मलाइज क्यों करते हैं, ये मैंने आपको स्टैटिस्टिक्स की वीडियो में बड़ी बड़ी अच्छे तरीके से समझाया है कि नॉर्मलाइज डेटा पे पैरामेट्रिक एनालिसिस लगते हैं और नॉट जो नॉर्मलाइज नहीं होता डेटा तो उस पर हम नॉन पैरामेट्रिक एनालिसिस या टेस्ट लगाते हैं। अब जो नॉर्मलाइज नहीं है उसको नॉर्मलाइज बना भी सकते हैं हम, क्यों, कैसे और किस तरीके से, अभी मैं आपको बताने लगा हूँ। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा कि आपको बता दूँ कि नॉर्मल डेटा क्या होता है। नॉर्मल डेटा असल में जो बेल कर्व बनाता है, जो एक बेल शेप बनाता है, उसको नॉर्मल डेटा कहते हैं, जो हिस्टोग्राम में हम देखने वाले हैं। कैसे, लेट्स सी। ये है जनाब यूनिफॉर्म डेटा होता है, making user they have same impact, ये गलत लिखा गया मेरे से। सभी डेटा का सेम इम्पैक्ट होता है। जैसे मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा है एक मछली समुंदर में और एक जार में। कैसे? अभी एक बड़ा समुंदर है, ठीक है, एक बहुत बड़ी वेल मछली एक कॉर्नर में है समुंदर के, और उसका हम कंपैरिजन कर रहे हैं एक छोटी सी शार्क मछली के साथ, ठीक है। वेल मछली बहुत दूर है, शार्क मछली कहीं पे फिर रही है। हम ऐसा तो नहीं ना कर सकते वो वहाँ पे जो वेल मछली है ना उसका कंपैरिजन इस मछली के साथ करते हैं जो हमारे पास। That means we have to make them. मतलब ये कि जब आप किसी की हाइट मापते हैं तो आप क्या करते हैं, दोनों को साथ साथ खड़ा कर लेते हैं, ठीक है, तो उनका कंपैरिजन अच्छा हो जाता है, ठीक है। आप यही समझें कि डाटा को नॉर्मलाइज करने के लिए आप दोनों वेरिएबल्स को या डाटा को रेंज में ले आते हैं कि उनका कंपैरिजन अच्छा हो जाए। मतलब क्या, ज़ीरो से वन की रेंज में ले आते हैं सभी डाटा सेट्स को, ताकि उनका कंपैरिजन अच्छे तरीके से हो जाए, प्लॉट अच्छे तरीके से हो जाए। इसको data Normalization कहते हैं। इसके कई तरीके हैं, कौन-कौन से तरीके हैं हम आप देखते हैं। अब देखें, हमने कश्ती के डेटा सेट को किया, कंप्यूटेशनल रीजंस की वजह से भी बड़े डाटा सेट्स पे ग्राफ बनाने थोड़े से मुश्किल हो जाता है, जब डाटा सेट बहुत बड़ा होता है और आम डाटा पे आसान रहते हैं, ठीक है। अब देखें यहाँ पे हमने कश्ती के डेटा सेट को एज और फेयर को सिलेक्ट किया और उसको हेड किया। यहाँ पे अब क्या मसला आ रहा है, लेट मी सी, कश्ती age and fare, let me see, age is, ah sorry, यहाँ पे मैंने इसको एज इन डेज कर लिया था, ठीक है। तो ये देखें एज और फेयर, आप देखें कि यहाँ पे एज का ये है, ठीक है, और फेयर हमारे पास ये आ रहा है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं सिंपली क्या करूँ कि यहाँ पे एज इन डेज जो हैं ये मैंने यहाँ पे चेंज किए थे, इसकी ज़्यादा वैल्यू और फेयर की ज़्यादा आ रही है। Let's see the above data is really in wide range. देखें कहाँ पे इसका डाटा जा रहा है, कहाँ पे इसका जा रहा है, तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में बड़ा पंगा बनने वाला है। सेवन और सेवेंटी वन, फिर फिफ्टी थ्री और आगे भी इसी तरह। अब ये देखें तेरह हज़ार है यहाँ पे, यहाँ पे चौरानवे सौ है, ठीक है। तो हमने नॉर्मलाइज कैसे करना है, हम ज़ीरो टू वन की तरफ ले आएंगे। कैसे, कुछ तरीके हैं, मैं आपको सारे तरीके बताने लगा हूँ। मेथड ऑफ Normalization क्या है, सिंपल फीचर स्केलिंग। स्केलिंग क्या होती है कि आप ऐसा करें, एक्स न्यू जो नया नंबर बनाना है ना हमने एक्स को, एक्स क्या है ये वाला डेटा, मतलब ये अस्सी तीस को हमने नया नंबर बनाना है ना, तो उसका नया नंबर यहाँ पे आ गया, ओल्ड है अस्सी तीस डिवाइडेड बाय इसकी मैक्सिमम क्या है, पूरे डेटा सेट के अंदर मैक्सिमम वैल्यू क्या है, उसके साथ उसे डिवाइड करेंगे, इसको बोलते हैं सिंपल फीचर स्केलिंग। इसको हम नीचे देखेंगे। फिर मिनिमम मैक्स इधर, अ, मीन मैक्स मेथड है, जी स्कोर है, एंड देन लॉग ट्रांसफॉर्मेशन है। और भी हैं काफ़ी, वो आप नीचे लिस्ट डाउन करें ताकि मुझे भी पता चले कि आपको पता है इन चीज़ों को। देन अभी ये फेयर को अगर हम करें नॉर्मलाइज पहले, तो आप देखें कि हम क्या करेंगे, जो वो पहले वाला फेयर है ना उसको हम डिवाइड कर देंगे फेयर के मैक्सिमम के साथ। Then we will see what's what happens. Look, ये अब ज़ीरो से वन की रेंज में आ गया डाटा फेयर का। यहाँ पे देखें कि यहाँ पे जो डाटा था नॉर्मलाइज करने से पहले सेवन पॉइंट टू फाइव और सेवन सेवेंटी वन था। अब देखें यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन फोर और ज़ीरो पॉइंट वन थ्री नाइन आ गया, मतलब डिफरेंस उतना ही है लेकिन डाटा की रेंज छोटी हो गई है, ठीक है। सेवन से सेवेंटी वन था, यहाँ से पॉइंट ज़ीरो वन फोर से पॉइंट वन थ्री है, ठीक है। अगर आप इसी तरीके से एज को भी करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं। कैसे? मैं ये सिंपली ये लेता हूँ, यहाँ से इसको यहाँ पे लिखता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ एज इन डेज, इसको मैं कॉपी करता हूँ, कॉपी करने के बाद यहाँ पे एज इन डेज लिखता हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपने सारा फार्मूला कॉपी करके लगा सकते हैं, ठीक है। और ये मैं ऐसे किया तो आप देखें कि हमारे पास एज इन डेज भी नॉर्मलाइज हो गया और फेयर भी नॉर्मलाइज हो गया। कितना आसान तरीका, और दोनों ज़ीरो से वन की रेंज के अंदर आ गई, माइनस वन भी इसमें आता है, माइनस वन से वन। दूसरा मेथड है मीन एंड मैक्स मेथड। इसमें क्या होता है जनाब वाली, आपने एक स्ट्रिंग ली, उसमें से माइनस किया उसके मिनिमम को, मीन मेथड हो गया। देन एक स्ट्रिंग ली और उसका मैक्सिमम लिया एंड देन उसमें से मिनिमम को माइनस किया। तो ये एक फार्मूला है, ठीक है, ये आपके सामने लिखा हुआ है, इसको अंडरस्टैंड करने की और इक्वेशन में बनाने की आप कोशिश कर सकते हैं। सिंपली क्या किया है, स्ट्रिंग लेके फेयर को फेयर के मिनिमम से माइनस किया बाय, ये ऊपर वाली इक्वेशन आ गई, बाय करने के बाद डिवाइड बाय करने के बाद ये नीचे वाली इक्वेशन आ गई, ठीक है। तो अब फेयर को जब मैं ऐसे करता हूँ के एस फोर को, तो आप देखें कि हमारे पास डेटा सेट इस तरह आ जाता है। क्योंकि हमने पहले नॉर्मलाइज किया होता तो आप इस तरीके से इसे फर्दर कर सकते हैं मीन मैक्स मेथड से, आपको मैंने बता दिया। फिर जी स्कोर आता है। जी स्कोर मेथड क्या होता है, ये थ्री तक होता है, मतलब माइनस थ्री से प्लस थ्री, सेंटर में ज़ीरो। इसकी रेंज ज़ीरो से वन नहीं होती, इसकी ज़ीरो से थ्री होती है। अब इसको करके देखते हैं तो आप देखेंगे कि ये भी इस तरीके से आ जाता है, क्योंकि हमारा डेटा सेट पहले ही बहुत यहाँ पे बड़ा हो चुका है, दैट्स वाई ये अब नीचे को रन कर रहा है। बट द थिंग इज आप ओरिजिनल डेटा सेट पे इस तरीके से उसे नॉर्मलाइज कर सकते हैं जी स्कोर मेथड से। देन आप क्या कर सकते हैं, एन पी डॉट लॉग ले सकते हैं किसी भी एक वैल्यू का, तो वो क्या करता है उसको नॉर्मलाइज कर देता है, ठीक है। क्योंकि हमारा ये वाला, अ, डेटा बहुत मिनिमम जा रहा है, तो इस वजह से हमें क्या करना पड़ेगा, फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ कि मैं किस तरीके से नॉर्मलाइज करने वाला हूँ। ये एस एन एस को, ये वाली कमांड को मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे लगाने के बाद इसको मैं इक्वल टू कर लेता हूँ जनाब, इक्वल टू इसको के एस कर लेता हूँ, ठीक है। के एस हमारे पास डेटा सेट नहीं है, इसको मैंने के एस कर लिया, मैं इसको रन करता हूँ, ये रन किया मैंने दोबारा के एस करने के बाद। अब आप देखेंगे कि ये के एस पे हम अगर लॉग ट्रांसफॉर्मेशन लगाते हैं तो कैसे होता है सारा कुछ, ठीक है। क्योंकि हमने डाटा को पीछे मैनिपुलेट किया ना, तो इस वजह से हमने सारे मेथड तो आपको मैं सिखा रहा हूँ, तो इस वजह से ये मसले आते आते हैं। अब मैं यहाँ पे के एस के फेयर को नॉर्मलाइज करने लगा हूँ, के एस फेयर, ठीक है। लेट्स सी, पहले इसके मैं ऊपर लिखता हूँ के एस डॉट हेड। ये देखें यहाँ पे फेयर जो है ना seven point two five something है। जब हम इसको लॉग करते हैं तो आप देखें फेयर क्या आ गया one point nine eight, four point two six, two point zero seven, तो उससे कहीं कम आ गया। सेवेंटी वन को उसने क्या बना दिया फोर, और सेवन को क्या बना दिया वन। आप ये देखें को नॉर्मलाइज करने का मतलब ये उनके अंदर डिफरेंस की रेंज वही है जो मिनिमम और मैक्सिमम की है, लेकिन उसकी यूनिट्स को कंसाइज कर दिया है। मतलब वो मछली जो उधर बैठी थी बहुत दूर समंदर में उधर बैठी थी, उनको मछली के साइजेस को छोटा करके एक जार के अंदर ले आए हैं। तब आप अपनी आंख से देख सकते हैं, अच्छा now I can see the difference. तो इसको ह्यूमन रीडेबल या मशीन रीडेबल साइज भी बोलते हैं Normalization को, ठीक है। फिर Binning आ जाती है। आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी। अगर आपको समझ आ चुकी है Normalization की कैसे करना है, बहुत आसान है, आप देख लें हमने कर भी लिया है, ठीक है। और एक क्वेश्चन आता है कि जब आपके पास डेटा सेट बहुत बड़ा हो, क्या आपको तब नॉर्मलाइज करना चाहिए डेटे को या नहीं करना चाहिए, तो क्यों, नहीं करना चाहिए तो क्यों? दैट्स द क्वेश्चन, और आपको इसका आंसर कमेंट में देना है क्योंकि हम थोड़ी सी एक्टिविटी भी साथ साथ करते हैं। Then the next thing comes Binning क्या होती है। आप क्या करें, एज का ग्रुप है ना ये वाला, आप इसको बिन कर दें। कैसे, बाईस, बीस साल से कम वाले ग्रुप ए में, बीस से इक्कीस से चालीस वाले ग्रुप बी में, और उससे आगे वाले ग्रुप सी में। आप उसकी ग्रुपिंग करेंगे तो वो बिन्स में आ जाएंगे, ठीक है। जवान, बूढ़े और बच्चे लोग, ये आप खुद करेंगे और इसके कोड को रन करने के बाद आप बताएंगे कि किस तरीके से आपका कोड रन हुआ है, ठीक है। ये आपकी असाइनमेंट है। आपने कश्ती वाले डेटा सेट में तीन एज ग्रुप बनाने, अपनी मर्जी के बनाने, ज़रूरी नहीं है कि बीस, पच्चीस, तीस, चालीस या मैंने आपको बताना है, आप अपनी मर्जी से देखें बच्चे कौन है, जवान कौन है और बूढ़े कौन है, ठीक है। देन चौथा स्टेप है कि आप कैटेगरीज को कन्वर्ट कर सकते हैं डमीज वैल्यूज में। मतलब कि यहाँ पे सेक्स के अंदर मेल एंड फीमेल है, मेल को आप वन कह लें, फीमेल को ज़ीरो कह लें, या ज़ीरो मेल को कह दें और फीमेल को वन कह लें। वो कैसे आपने करना है, सिंपली आपने ये वाला चूज़ करना है। क्यों ये ज़ीरो वन करते हैं, क्योंकि अक्सर machine learning के एल्गोरिथम के अंदर हमें इसे कन्वर्ट करना पड़ता है वैल्यूज़ के अंदर, वो हमारे लिए ईजी होता है। कैटेगोरिकल के बजाय हम न्यूमेरिकल इनपुट दे देते हैं या फैक्टोरियल इनपुट दे देते हैं उसे, ठीक है, ज़ीरो और वन। क्या करना है, P D dot get dummies, ठीक है, के एस वन और सेक्स को आगे कन्वर्ट कर देना। हमारे पास के एस को हम कन्वर्ट करते हैं और देखते हैं कि वाकई इसने कन्वर्ट किया कि नहीं किया, ठीक है। इसको करने के बाद मैं यहाँ पे आपको दिखाता हूँ, ये देखें फीमेल ज़ीरो होगी, मेल वन हो गया, ठीक है।
तो ये दो कॉलम इस तरह बन जाते हैं और इसको हम बाद में देख सकते हैं। सिंपली आप इस तरह करके इसकी डमीज लगा देते हैं। अब के एस डॉट अगर मैं हेड करता हूँ तो मैं देखता हूँ इसके अंदर चेंज आई, तो आप ये देखें कि सेक्स के अंदर चेंज नहीं आई। अब आपके काम बनता है कि आपने इन डमीज वैल्यू को अपेंड कैसे करना है, अपेंड सेक्स की जगह पे रिप्लेसमेंट कैसे देनी है, उसके लिए कौन सी चीज़ लगेगी और आप किस तरीके से इसको ज़ीरो और वन में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। You have to do transfer into dummies, dummy values, ठीक है, ये आपने करना है। आज का काम आपको बहुत मैंने दिया, क्यों दिया, मैंने आपको एक चांस दिया है कि you can actually pace up with me, और मैं शायद इसी वजह से रुका हुआ हूँ कि मैं फ़िल्टर अभी ना लगाऊँ। हो सकता है मैं एक से दो दिन आपको और दे दूँ, but the thing is please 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 work hard. मेरा अपना दिल जो है ना वो दुखता है ऐसे फ़िल्टर लगाने में और मैं लगाना भी नहीं चाहता, but the thing is we have to follow the rules. अपना ख्याल रखें और असाइनमेंट्स को पूरा करें। होपफुली आपको आज की वीडियो ये वाली बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में लिखें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपकी अपनी मर्ज़ी, नहीं करना तब भी आपकी मर्ज़ी है, बट लाइक ज़रूर किया करें वीडियो को ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को रीच मिल सके। थैंक यू सो मच, अपना ख्याल रखिएगा, टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।